लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल बजते ही मुंबई में एक नया राजनीतिक समीकरण खड़ा हो गया है, जिसको लेकर के विवाद की सुगबुगाहट देखने को मिल गई है। जी हां, दिल्ली राज ठाकरे को बुलाया गया बीजेपी दफ्तर। क्या राज ठाकरे को मुंबई से कोई सीट दी जाने वाली है या फिर NDA के साथ राज ठाकरे शामिल होने वाले हैं? इस खबर के बाद ही जो मुंबई का उत्तर भारतीय समाज है वो नाराज हो रहा है, क्योंकि राज ठाकरे वही शख्स हैं जिन्होंने मराठी और उत्तर भारतीयों के बीच बहुत बड़ा विवाद खड़ा किया, जिसको अभी तक उत्तर भारतीय भूल नहीं पाए हैं। उत्तर भारतीय जो नेता हैं, उत्तर भारतीय समाज के जो लोग सामाजिक कार्यकर्ता हैं या जागरूक लोग हैं, उनका इस विषय पर क्या मानना है, आज हम इस पर बात कर रहे हैं। मेरे साथ हैं सुनील शुक्ला जी, जो कि उत्तर भारतीय विकास सेना के अध्यक्ष हैं। शुक्ला जी, राज ठाकरे को बीजेपी दिल्ली बुला रही है, सुगबुगाहट है कि वो महायुति के साथ जो है उनको शामिल कर रही है। जिस तरह से शिंदे शामिल हैं, अजीत पवार शामिल हैं, वैसे ही राज ठाकरे भी शामिल होंगे और लोकसभा का चुनाव हो सकता है वो उनकी पार्टी लड़े भी। अगर ये होता है तो मुंबई की राजनीति में उत्तर भारतीय फिर क्या सोचेगा राज ठाकरे के बारे में और बीजेपी के बारे में?
जहां तक राज ठाकरे जी का सवाल है, वो अपनी एक राजनीति करना चाहते हैं। अगर आपको याद होगा 2008-9 में उन्होंने उत्तर भारतीय हिंदुओं को मारा था, कोई मुसलमान नहीं था उसमें। हिंदुओं को मार के आज हिंदुत्व का चोला डाल के, ये हमारे साथ बहुत बड़ा समझ लीजिए दुखदायक दिन है कि बीजेपी जो 80 सीट उत्तर प्रदेश का लेने का बात करती है उत्तर भारतीयों के भरोसे, उत्तर प्रदेश के जो यहाँ लोग बसे हैं 42% मुंबई में, उनको मारने वाले के साथ अगर युति कर रही है तो हमारे जख्म पर नमक मलने का काम फडणवीस साहब कर रहे हैं। और इसका विरोध हम लोग करते हैं कि राज ठाकरे को वो नहीं गए हैं, फडणवीस ने लिया हुआ है। तो सबसे ज्यादा अपमान अगर किसी ने किया तो बीजेपी ने किया है। और हमारी पार्टी उत्तर भारतीय विकास सेना, जो आर्थिक राजधानी मुंबई की एक नेशनल रजिस्टर्ड पार्टी है, हम लोग खुलकर मोदी जी को समर्थन दे रहे थे कि हम कोई चुनाव नहीं लड़ेंगे, राष्ट्रहित में हम काम करेंगे, लेकिन अगर उत्तर भारतीयों को मारने वाले को तुम टिकट दोगे तो उत्तर भारतीय चैन से नहीं बैठेगा। यह हमारे लिए अपमान है, हमारी अस्मिता का सवाल है। उत्तर भारतीय विकास सेना भी कैंडिडेट उतारेगी, ये बोलकर उतारेगी कि एक हाथ में अगर आपके पास बीजेपी का झंडा है तब तक सही था, लेकिन आज उसके साथ अगर मनसे का झंडा साथ में है तो उत्तर भारतीय विकास सेना के लोग उतरेंगे चुनाव में, ये बताएंगे कि ये दो झंडे को आपको वोट देना है कि आपको उत्तर भारतीय विकास सेना के रिक्शा को वोट देना है।
मतलब आप, आप कह रहे हैं कि अगर ऐसा होता है तो उत्तर भारतीय विभाजित हो जाएंगे, बीजेपी के साथ नहीं रहेंगे।
उत्तर भारतीय सम्मान चाहता है। मुंबई में जितनी भी उत्तर भारतीय, ना हमको यहाँ सरकारी नौकरी है, ना हमारे को म्हाडा में घर है, ना हमको कोई सुविधा है, सरकार की तरफ से कुछ नहीं है। हम पर प्रांतीय लोग हैं जो दो से तीन पीढ़ी यहाँ रह रहे हैं। आज अगर हम लोग यहाँ पर संगठित हुए हैं हमारे समाज को संगठित करके ताकत देने के लिए, लेकिन ये कैसा ताकत हुआ जहां बीजेपी मारने वाले के साथ बैठ रही है, मारने वाले को साथ में लेके जाती है। अरे हमारे जो लोग हैं यहाँ पर, क्या हम हमको खराब नहीं लगेगा? हमारा दिल नहीं दुखेगा कि बीजेपी को ये नहीं समझ है कि यहाँ के उत्तर भारतीय जो नब्बे लाख बसा हुआ है वो यहाँ पे पीड़ित हो रहा है।
क्या जिस दिन से ये खबर आई, आप तो नेता हैं, आप ठीक है कि राजनीति की खबर रखते हैं, लेकिन जिस दिन से ये खबर आई कि बीजेपी के साथ राज ठाकरे मिल रहे हैं और हो सकता है चुनाव लड़ेंगे, आपके जो उत्तर भारतीय समाज के लोग हैं यहाँ पर, जो आपके संगठन से जुड़े हैं या फिर और भी लोग हैं, उनके बीच क्या बात चल रही है?
सभी लोग ये बोलते हैं कि हमको परप्रांतीय भैया बोल के जो धुतकार रहे थे राज ठाकरे, वो आज साबित हुआ कि ये सब एक साथ हैं, सब मराठी प्रांत के लोग हैं, ये मराठी लोगों को आगे लेके जाना चाहते हैं। और आपने देवेंद्र फडणवीस का आपने एयरपोर्ट पर बाइट देखा होगा, उन्होंने ही बोला राज ठाकरे जो काम करते हो सही कर रहे हैं, मराठियों के लिए काम करते, गलत नहीं है उसके लिए, लेकिन उत्तर भारतीयों को मारने वाले के साथ अगर आप युति करते हो तो हमारे लिए इससे बड़ा अपमान नहीं हो सकता।
लेकिन जो समीकरण की बात है, जहां से उन्हें सीट दी जाने की बात चल रही है दक्षिण मुंबई, कहते हैं कि वहां मराठी वोटर्स ज्यादा हैं, इस वजह से राज ठाकरे को साथ में लिया जा रहा है।
अपमान करने वाले के साथ अब कहीं पर भी युति करो वो अपमान ही है। उत्तर भारतीयों के साथ अन्याय है ये। बीजेपी ये समझ ले कि आपकी दोगलापन जो महाराष्ट्र के जो यहाँ के फडणवीस साहब हैं, ये उत्तर भारतीयों के साथ धोखा कर रही है। और सभी उत्तर भारतीय जानते हैं, ये नहीं कि मैं बोल रहा हूं तो वो जागे हैं, सब समझ गए हैं कि ये सब एक है। उत्तर भारतीय केवल वोटर के रूप में देखा जाता है। ये बोलते हैं कि उत्तर भारतीय को रात में भी कमल दिखता है, लेकिन इस बार उत्तर भारतीय को रात में केवल कमल नहीं दिखेगा, यहाँ का रेलवे इंजन भी दिखेगा जो मनसे का है, उसका लाठी भी दिखाई देगा, उसका डंडा भी दिखाई देगा, उसका गाली भी सुनाई देगा। हम लोग वोट नहीं करेंगे बीजेपी को। और मैं सभी उत्तर भारतीय जो मुंबई में बसे हैं, मैं उनको बोलता हूं कि आपके बच्चों के भविष्य के लिए, अपने अस्मिता के लिए उत्तर भारतीय विकास सेना की तरफ से हम लोग प्रत्याशी उतारेंगे, खुलकर उसको साथ दे, हम किसी के विरोध नहीं जा रहे हैं।
अगर, अगर राज ठाकरे जो है नहीं आते हैं तो फिर आपका बीजेपी को समर्थन है?
सौ प्रतिशत हम मोदी जी को राष्ट्र कार्य में समर्थन दे रहे हैं और देते रहेंगे, लेकिन महाराष्ट्र में कतई हम बीजेपी को साथ नहीं देंगे, आते समय भी नहीं देंगे, क्योंकि ये केवल प्रांत के लोगों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। हमारे लोग की गलती क्या? हमारे तीन पीढ़ी से यहाँ रह रहे हैं, हमारे बच्चे यहाँ जन्मे हैं, हमारा जन्म यहाँ पे हुआ है, तो क्या हमको यहाँ मूलभूत सुविधा नहीं मिलना चाहिए?
मेरे साथ और भी उत्तर भारतीय समाज से लोग हैं जो काफी जागरूक लोग हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, कोई वकील है, कोई बिजनेसमैन है। भाई साहब, आप इस समीकरण को किस तरह से देखते हैं? अगर Raj Thackeray बीजेपी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ने जा रहा है तो क्या ये उत्तर भारतीयों पे नमक छिड़कने वाली बात हुई?
देखिए, अभी तो जो बातें हो रही है सिर्फ बातें ही हो रही हैं। अभी भी कोई ऑफिशियल कोई पेपर या ऐसा कोई डॉक्यूमेंट नहीं मिला कि राज ठाकरे को सीट दी जा रही है या या उनके नोटिफिकेशन में ऐसा जारी हुआ है। उत्तर भारतीय बहुत ही समझदार और बहुत ज़्यादा समझदार है। उत्तर भारतीयों से ही सरकार बनती है। अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें, जैसे कि भाई साहब अभी बोल रहे थे, अस्सी सीटें हैं और अस्सी सीट के बदौलत ही सरकार बीजेपी बना पाती है। ये सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री देता है हमारा उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश में जितने भी हमारे यहाँ पे रह रहे हैं सत्तर लाख लोग मुंबई में, ये यहाँ पे क्रीम लोग हैं। इनका माइंड बहुत अच्छा काम करता है, भले ही वो आ, कोई भी काम करते हो अपने अपने लेवल पे। तो बीजेपी इसका कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा माइंड मेकअप करेगी कि राज ठाकरे को देना है कि नहीं देना है। अभी सिर्फ बातें हो रही हैं और बातों के आधार पे अभी हम क्लियर नहीं।
लेकिन अगर देते तो क्या जो है उत्तर भारतीय नाराज होंगे और नुकसान होगा बीजेपी को?
देखिए, बीजेपी बहुत ही समझदार पार्टी है, ऐसे कैसे दे सकती है, दे ही नहीं सकती, क्योंकि
मतलब आपको उम्मीद नहीं है कि बीजेपी नहीं देगी, मतलब आपको उम्मीद है।
एग्जैक्टली एक सीट के चक्कर में वो साठ लाख वोटर अपने नहीं खराब कर देगी। यस श्योर।
और भी लोग हैं उनसे बात करें। आप बताइए, ये जो समीकरण है, राज ठाकरे अगर बीजेपी के साथ जो है आकर के चुनाव लड़ते हैं तो उत्तर भारतीय जो मुंबई के रहने वाले हैं, क्या वो नाराज होंगे?
देखिए, जैसा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष पंडित सुनील शुक्ला जी ने कहा है कि जो मनसे है वो अगर बीजेपी के साथ जाता है तो सारा उत्तर भारतीय समाज जो है वो नाराज हो जाएगा, बीजेपी से नाराज हो जाएगा। इसकी वजह यह है, मनसे ने 2009-2008 में हमारे उत्तर भारतीयों को बहुत मारा था, बहुत
क्या वो जख्म आप लोग अभी तक भूले नहीं हैं?
ऑफ कोर्स नहीं भूले हैं, हम लोगों के वो जले पे नमक छिड़क रहे हैं। बीजेपी, हम लोग समझते थे ये बीजेपी उत्तर भारतीयों का सपोर्ट करती है, लेकिन जब से ये खबर फैली है कि वो मनसे को अपने साथ ले रही है, तो इसका मतलब ये है बीजेपी जो है ये उत्तर भारतीयों की दुश्मन है, उत्तर भारतीयों का भला नहीं चाहती है। मुंबई में 90 लाख उत्तर भारतीय है, पूरे मुंबई में 42% उत्तर भारतीय है, जो बीजेपी का वोटर कुछ है कुछ कांग्रेस का है, लेकिन इस वजह से बीजेपी के बहुत सारे वोट कटेंगे। और मैं तो कहना चाहूंगा सारा उत्तर भारतीय समाज एकजुट हो जाए और उत्तर भारतीय विकास सेना को सपोर्ट करे।
आप क्या कहेंगे एक आम पब्लिक के तौर पर, जिस दिन से ये खबर आपने सुनी है, क्या सोचते हैं?
जी देखिए, ये बात तो सही है कि मनसे गया नहीं है बीजेपी के पास, बीजेपी ने मनसे को बुलाया है। तो उत्तर भारतीय वोटर तो बहुत नाराज है और आप मानकर चलिए महाराष्ट्र, मुंबई और देश भर में उत्तर भारतीयों की उल्टी गिनती अब शुरू हो गई है। वो अब भारतीय जनता पार्टी को वोट देने में कतराएंगे और वो दिन दूर नहीं है कि बीजेपी को उत्तर भारतीयों से बहुत ही बहुत ही अपमान सहना करे, सहना पड़े। उत्तर भारतीय बीजेपी के खिलाफ खुलकर अब सामने आ गए हैं। आज मुझे 1100 फोन्स आए हैं उत्तर भारतीयों के मुंबई से कि भैया ये क्या हो रहा है। हमने कहा उत्तर भारतीय विकास सेना हमारे एकलौते जो यहाँ पर देखिए मुंबई में एक ही नेता है आज की तारीख में उत्तर भारतीय नेता, वो है पंडित सुनील शुक्ला, उत्तर भारतीय उत्तर भारतीय विकास सेना के अध्यक्ष।
आप तो सिर्फ अपने नेता की बात कर रहे हैं और जनता की भी बात करिए ना।
देखिए जन, मैं तो तक वही तो कह रहा हूँ आपको, जनता का मुझे 1120 फोन आया है सुबह सारे उत्तर भारतीयों का, उसमें परप्रांतीय भी है, पंजाबी, जैसे मैं पंजाबी हूँ। मैं उत...
एक, एक सवाल करता हूँ, अगर राज ठाकरे नहीं आते हैं, मान लीजिए बीजेपी में नहीं शामिल होते हैं, बीजेपी उनको टिकट नहीं देती है, तब फिर?
जी देखिए, अब वहां पर एक बार उनके साथ मिलन तो हो गया है अमित शाह जी से, नहीं फैसला नहीं हुआ है, लेकिन उन्होंने उनको बुला लिया।
अभी अभी कोई फैसला नहीं हुआ ना,
विनोद तावड़े जी राज ठाकरे के साथ रहे, बिल्कुल शंका हो गई है।
मतलब आप लोगों को शंका हो गई है।
और इसका नुकसान केवल महाराष्ट्र मुंबई में नहीं, आप देखिएगा पूरे देश के अंदर उत्तर भारतीय समाज अब नाराज चल रहा है भारतीय जनता पार्टी से। और भारतीय जनता पार्टी को ये समझ लेना चाहिए, 80 सीटें हैं उत्तर उत्तर प्रदेश के अंदर।
आप भी कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, हम यही कहना चाहेंगे कि जो भी अगर राज ठाकरे मिलते हैं बीजेपी से तो बहुत गलत होगा। मैं सारी यहाँ की जितनी महिलाएं हैं उनसे ये निवेदन कर रही हूँ, उत्तर भारतीय के लोगों से तो कर ही रही हूँ, उनसे ये निवेदन कर रही हूँ कि कृपया अपने अपने जो उनके पतियों ने मार खाई है, जो ठेले वालों ने मार खाई है, उसको याद करके बीजेपी को समर्थन नहीं दे, जैसा कि हमारे सुनील शुक्ला जी ने कहा है। और मैं जनता की तरफ से बोल रही हूँ, अपने अध्यक्ष की तरफ से नहीं बोल रही हूँ, मैं जनता की तरफ से बोल रही हूँ कि कृपा करके हमारे उत्तर भारतीय से जुड़िए और ये समर्थन करिए कि राज ठाकरे ने कैसे हम लोगों को के साथ जो किया था उसके लिए कृपया आप लोग सहयोग दीजिए।
तो देखिए, ये जो उत्तर भारतीय लोग हैं, ये जागरूक लोग हैं जो समाज में रहते हैं, लोगों से मिलते हैं, उनकी समस्याएं सुनते हैं, बातचीत करते हैं। उनका कहना है कि ये खबर जिस दिन से आई है उस दिन से हम नाराज हैं, क्योंकि राज ठाकरे ने उत्तर भारतीयों को मुंबई में जो जख्म दिया है उसे अभी तक हम नहीं भूले हैं। और बीजेपी अगर उनको शामिल करती है, चुनाव लड़ाती है, तो ये उनके जख्म पे नमक छिड़कने जैसा होगा। तो यहाँ पर मुंबई में राज ठाकरे की बीजेपी में एंट्री होने की भनक के साथ ही उत्तर भारतीयों में ये बातचीत चल रही है। और वास्तव में अगर ऐसा हुआ तो हो सकता है कि मुंबई में उत्तर भारतीयों के वोट का बंटवारा हो जाए बीजेपी में राज ठाकरे की एंट्री से। कैमरामैन धर्मेंद्र पांडे के साथ राजेश त्रिपाठी, ABP News, मुंबई।